नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए न्यू न्यू प्लांट का शॉपिंग वीडियो लेकर। कल संडे था फ्रेंड्स और मैं गई थी नर्सरी, तो मैंने कुछ प्लांट खरीदे हैं जो मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगी और साथ ही साथ उसकी प्राइस की भी बात करूंगी कि हमारी तरफ नर्सरी में किस तरह इन प्लांट का प्राइस है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं अडेनियम आपको दिखा रही हूँ और अडेनियम प्लांट मैंने तीन बाई किए हैं, लेकिन कलर अभी बहुत अच्छे से नहीं दिख पा रहा है क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट में एक ख़राब हो गए हैं। इसके न्यू बर्ड जब खिलेंगे तो ज़रूर मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसमें हल्का सा दिख रहा है जो बहुत खूबसूरत मुझे लग रहा है। तो ये प्लांट मुझे पड़ा है वन फोर्टी में और मुझे ये काफ़ी रिजनेबल प्राइस लगा, तो मैंने तीन प्लांट ले लिए फ्रेंड्स। देखिए काफ़ी अच्छा एकदम हेल्दी है, इसका कोडेक्स भी थोड़ा-थोड़ा दिख रहा है, ऐसे मैं निकाल के अभी इसका रिपोर्ट करूँगी तो आपके साथ मैं फिर से शेयर करूंगी कि किस तरह इसका कोडेक्स है। लेकिन काफ़ी अच्छा और एकदम हेल्दी है प्लांट। यदि ऑनलाइन आप इसको बाई करते हैं तो ढाई सौ से तीन सौ लग जाएगा और मैंने पहले ऑनलाइन बाई किया है। बहुत छोटा और स्मॉल प्लांट ऑनलाइन मिलता है हमें और बहुत प्राइस भी कॉस्टली होता है। वन फिफ्टी से तो छोटा सा एकदम शुरू होता है फ्रेंड्स। और ये मुझे बहुत ही अच्छा हेल्दी और बड़ा प्लांट मिला है, तो मैं बहुत खुश हूँ फ्रेंड्स शॉपिंग से। और इधर दूसरा मैंने रोज़ प्लांट खरीदा है फ्रेंड्स, जो डीप रानी कलर में है और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार है ये रोज़, मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैंने ख़रीद लिया फ्रेंड्स। और ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ का मिला और बहुत ही खूबसूरत है ये देखिए। तो अभी मैं इसका रिपोर्ट कर दूँगी दो तीन दिन में, तो फिर अगले साल से बहुत अच्छा इसका ग्रोथ होगा। अभी तो बस एक रोज़ ये खिल के ख़त्म होने वाला है। और इधर देखिए फ्रेंड्स, ये है चाइनीज़ डहालिया, जिसको मिनी डहालिया बोलते हैं, और इसको मैंने फिफ्टी रुपीज़ में बाई किया है। इसका कलर एकदम ब्राइट रेड है, बहुत खूबसूरत कलर है और बहुत गुच्छे में इसका फ्लावरिंग होता है दोस्तों। तो इसको मैंने इस बार ऐड किया है अपने गार्डन में। और इधर आप देख पा रहे हैं ये पार्लर पाम है, जो स्मॉल ही रहता है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं होता है और बहुत खूबसूरत लगता है। इंडोर आप टेबल पे रखते हैं या साइड कॉर्नर में तो बहुत खूबसूरत लगता है। तो ये मैंने अपने गार्डन में इस बार न्यू ऐड किया है और ये सालों साल आपके साथ चलने वाला परमानेंट प्लांट है फ्रेंड्स। और इसकी प्राइस की बात करें फ्रेंड्स तो मुझे एटी रुपीज़ पड़ा है, जो बहुत अच्छा है। और इधर देखिए फ्रेंड्स, एक लाथिया का ही एक वैरायटी है जिसको रेड मराठा के नाम से जानते हैं। और ये देखिए मैंने इसका दो प्लांट बाई किया है और ऑनलाइन तो बहुत कॉस्टली आता है, लेकिन लकली हमारे नर्सरी में आया हुआ था और इसको मैंने मात्र फिफ्टी रुपीज़ में ख़रीदा है, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छे से चलता है फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये ऐसे लटका हुआ है। तो ये हैंगिंग बास्केट या नॉर्मल गमले में भी आप लगा सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। और मैं इसको हैंगिंग बास्केट दूंगी फ्रेंड्स। और ये कलाथिया का जो प्लांट है दोस्तों, ये परमानेंट प्लांट है, एक बार अपने गार्डन में लगा लेते हैं तो बहुत अच्छा ये चलने वाला प्लांट है, लेकिन इसको ज़्यादा सनलाइट नहीं दीजिएगा फ्रेंड्स, ये इंडोर बहुत अच्छे से चलता है। और इधर देख पा रहे हैं ये मेरा ब्यूटीफुल डॉग फ्लावर, जो बहुत ही खूबसूरत येलो कलर में है। और हमारे पास ये डॉग फ्लावर तो पहले भी है फ्रेंड्स, लेकिन ये येलो कलर मेरे गार्डन में नहीं था, तो मैंने इस बार पहली बार लिया है येलो कलर का, जो बहुत खूबसूरत है। और इसकी प्राइस की बात करें तो ये मुझे फोर्टी रुपीज़ में पड़ा है, जो बहुत अच्छा मुझे लगा और काफ़ी घना हेल्दी और पूरा बर्ड से भरा हुआ फ्रेंड्स।
और इधर देख पा रहे हैं दोस्तों, ये है सकुलेंट प्लांट, जो कि इसको रेड पैगोडा के नाम से जाना जाता है। जैसे केम फायर होता है फ्रेंड्स, उसी का हमें लग रहा है, ये मिनिएचर टाइप का है और बहुत ही घना बुशी होता है। ये हैंगिंग बास्केट में भी आप लगा सकते हैं। इसके काफ़ी लंबे लंबे ऐसे लटक के ब्रांच होते हैं और ये मुझे मात्र हंड्रेड रुपीज़ में पड़ा है, जो बहुत ही खूबसूरत है। ढेर सारे इसके ब्रांचेस है फ्रेंड्स, एक से बहुत सारे मैं बना सकती हूँ। कटिंग से बहुत अच्छे से ये ग्रो हो जाता है और बहुत ही खूबसूरत इसका कलर देखिए कितना एकदम डार्क मैरून कलर का है। और ये नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों गजानिया का, जो बहुत ही खूबसूरत है, वाइट और ये लेमन कलर का फ्लावर है फ्रेंड्स, हल्का सा वाइटिश और लेमन कलर मिक्स है। और बीच में आप देख पा रहे हैं इधर साइड से ब्लैक का एक रिंग बना हुआ है, जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और इसको मैंने मात्र फोर्टी रुपीज़ में लिया है, जो काफ़ी घना प्लांट है और ये परमानेंट रहने वाला प्लांट है दोस्तों। अगर थोड़ा सा गर्मियों में आप इसका ख्याल रखते हैं तो आपके गार्डन में सालों साल चलने वाला प्लांट है। जैसे मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया है वीडियो कि गजानिया को समर में आप कैसे बचा सकते हैं, तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हेल्दी ग्रो करता रहता है आपके गार्डन में। तो इस तरह आप देख पा रहे हैं दोस्तों, लगभग मैंने सारे प्लांट पेरेनियल बताए हैं, सारे प्लांट आपके गार्डन में सालों साल चलने वाला प्लांट है, मात्र दो प्लांट को छोड़ के। ये जैसे डॉग फ्लावर है और ये इधर आप देख रहे हैं जो छोटे वाली डहलिया है, ये है, ये आपका इस सीजन में फूलेगा। बाकी इसका बल्ब से आप नेक्स्ट सीजन ग्रो कर सकते हैं। और इसका भी थोड़ा सा समर में आप यदि ख्याल रख लेते हैं फ्रेंड्स, तो ये भी डॉग फ्लावर भी बच जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश जब होने लगती है ना तो ये डेड हो जाता है, इसीलिए इसको हम लोग पेरेनियल नहीं बोलते हैं। बाकी ये सारा पेरेनियल है, आप एक बार लगा लें अपने गार्डन में तो बहुत अच्छे से आपका सर्वाइव करते रहेगा और आपके गार्डन में फूलता फलता रहेगा। तो ये देखा फ्रेंड्स, मैंने इस तरह शॉपिंग की है, आपके साथ शेयर किया है। यदि वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा फ्रेंड्स और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ नए प्लांट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।